देहरादून शहर की यातायात व्यवस्था में सुधार के लिए घंटाघर और परेड मैदान के आसपास दो किलोमीटर क्षेत्र में बिना जीपीएस वाले सार्वजनिक यात्री वाहनों का संचालन प्रतिबंधित करने का समय पूरा हो गया है। अब परिवहन विभाग ऐसे वाहनों पर सख्ती करने जा रहा है जो बिना जीपीएस शहर में दौड़ रहे हैं। परिवहन विभाग ने निर्णय लिया है कि इस क्षेत्र में अब सिर्फ़ वही यात्री वाहन संचालित होंगे जिनमें जीपीएस लगा होगा। आरटीओ शैलेश तिवारी ने बताया कि पुलिस प्रशासन की ओर से प्रतिबंधित स्थल, चौक, चौराहे, मार्गों पर यात्री वाहन का संचालन होने पर वाहन का परमिट निरस्त करने की कार्रवाई की जाएगी। नो पार्किंग जोन में वाहन खड़ा करने पर भी वाहन का परमिट निरस्त किया जाएगा। घंटाघर की परिधि में जीपीएस की शर्त के बाद अब सिटी बस, निजी बस, टैक्सी, विक्रम, मैक्सी आदि का संचालन केवल उसी सूरत में होगा। देहरादून से ब्यूरो चीफ अवनीश गुप्ता की रिपोर्ट।